नाक्पनी पुष्ट दे नहीं सकते, ब्रष्टाचारी जनहित सोच नहीं सकते, आपातकार लगाने वाले सम्विधान की रक्षा कर नहीं सकते, जनता विरोधी की जिनका रहा है इतियास, कितने भी चेहरे बदल ले, कितने भी चेहरे बदल ले, जनता के हो नहीं सकते, ये कहते हैं कि नफरत के बजार में महबत का दुकान लाएंगे, इनका दुकान तो ब्रष्टाचार का दुकान है, जूट का दुकान है, तुष्टी करण का दुकान है, आइंकार का दुकान है, केवल का नाम दुकान का बदलते हैं, सामान वहीं, राहत इंदारी जी का के शब्द मुझे याद आते हैं कि नए किर्दार आते जा रहे हैं मगर नाटक पुराना चल रहा है मैं ये कहना चाहता हूँ कि अधिर अजन चौदरी जी ने स्वैम कहा कि ये मजबूरी का गड़बंदन है मैं उनको वोड़ करना चाहता हूँ उन्होंने एक इंटर्वियू में कहा था दिर्दाने सबको लगा है कि इस समय जो मोदी शाह का जगरनाट चलते हैं सबको लगा है कि इस समय जो मोदी शाह के जगरनाट चलते हैं सबको एक जुट होना जरूरी है ये मजबूरी है पॉलिटिक्स में तो मजबूरी रहती है आज ये अविश्वास प्रस्ताव इसलिए लेके आए हैं मैं ये पूछना चाहता हूँ कि कौन सी इंडिया की आवाज ये उठाते हैं जब विदेश जाकर टू इंडियास की बात करते हैं ये कौन सी इंडिया की आवाज उठाते हैं जब गलवान में हमारे सेना के शोरिया और उसी के साथ सर्जिकल स्ट्राइक पर उंगली उठाते हैं ये कौन से इंडिया की आवाज करते हैं जो करोना जैसी भीशम समस्या में राजनीती पर उतर जाते हैं और आज पिछले दो दिनों से सभाबती मौद है मैं सुन रहा हूँ विपक्ष को कोई महावारत की बात कर रहा है कोई रामायन की बात कर रहा है कोई राम की बात कर रहा है कोई रावन की बात कर रहा है अच्छा है कि आज धरम की बहुत बायाद आई इनको कोई जनेयोधारी है कोई मंदिर की परिक्रमा कर रहे है कोई यग्या आयुजित कर रहे कोई पाटी तो अपने संकल्ब पत्र में डाल रहे हैं कि रामवन गमन पत्र का हम संकल्ब करते हैं मैं इनको सपष्टरुप से बताना चाहता हूँ यह मुकोटा नहीं चलेगा हमारी देश की आज 140 करोड जंता की आस्ता और पीडियों की सपना हमारे मर्यादा पुर्शोत्म भगवान राम का भव्या मंदिर अयोध्या में प्रदान मंत्री नरेंद मोधी बना रहे जा रहे है आज इनको मैं कहना चाहता हूं कि तीसरी बार दो बार आपको रिजेक्ट किया है तीसरी बार भी प्रचंड भावमट के साथ एंडिये की सरकार यहां स्तापित होगी प्रदान मंत्री नरेंद मोधी जी के नेतित में भारत आज चल चुका है अमरित काल से शताबदी काल के सफर पर विश्व गुरू के रूप में भारत स्तापित होगा इसमें कोई दोर आए नहीं और आप इस सत्य को अपने जूट के साथ प्राजित नहीं कर सकते मैं अंत में चार लाइन करके अपना बात समाब करता हूँ नाकपनी पुष्ट दे नहीं सकते ब्रष्टाचारी जनहित सोच नहीं सकते आपातकाल लगाने वाले सम्विधान की रक्षा कर नहीं सकते जनता विरोधी की जिनका रहा है इतियास कितने भी चेहरे बदल ले जनता के हो नहीं सकते